हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल railway ki Pathshala पे। और दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे रेलवे ग्रुप डी भर्ती 2018 के वेस्ट सेंट्रल रेलवे यानी कि जबलपुर बोर्ड के बारे में। यहाँ पर दोस्तों दो Official नोटिस यहाँ पर जारी किए गए कल की डेट में। एक में यहाँ पर थंब impression वाले जो कैंडिडेट हैं इनका मामला है, जिनको यहाँ पर रीवेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया है। और यहाँ पर कुछ कैंडिडेट हैं जिन मेडिकल की अपील की थी और उनको भी रीमेडिकल में वापस के लिए बहुत सारे कैंडिडेट हैं जिनका रीमेडिकल की अपील है उनको रद्द कर दिया गया है और बहुत सारे कैंडिडेट हैं जिनको रीमेडिकल के लिए बुलाया गया है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। छोटा सा निवेदन है, आप हमारे इस पाठशाला पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा रेलवे भर्ती के बारे में सारे अपडेट पाने के लिए। तो पहले हम बात करते हैं thumb impression वाले कैंडिडेट के लिए। रेलवे जब हम सीबीटी देते हैं यानी कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम देते हैं, और अगर ग्रुप डी का एग्जाम अगर आप देते हो तो उसमें पीटी होता है। तो दोनों टाइम पे आपका जो फिंगरप्रिंट है यानी कि आपका लेफ्ट हैंड का बाएँ हाथ का जो फिंगरप्रिंट है उसको लिया जाता है और उसको फिंगरप्रिंट को लेने के बाद जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है उस टाइम पे सेम वही impression वहाँ पर होता है। लेकिन होता है गाइस यहाँ पर कई कैंडिडेट होते हैं जिनका यहाँ पर फिंगर जो आपका impression है वो मैच नहीं होता है, ठीक है। तो इस वजह से जो कैंडिडेट होते हैं उनको फिंगर मिसमैच की कैटेगरी में रख दिया जाता है और फिर उनको दोबारा अपील करने के बाद या डायरेक्ट भी उनको बुला लिया जाता है कि उनको एक मौका दिया जाता है कि आप अपना पक्ष रख सकें, ठीक है। तो वहाँ पर क्या होता है कि उनका दोबारा से impression लिया जाता है, दोबारा से उनका जो फिंगर फिंगरप्रिंट है वो लिया जाता है और फिर यहाँ पर देखा जाता है कि जो फिंगरप्रिंट है वो कितना परसेंट मैच हो रहा है। अगर वो सत्तर अस्सी परसेंट तक मैच हो जाता है ना तो फिर उन कैंडिडेट को यहाँ पर मान लिया जाता है कि उन्हीं कैंडिडेट ने एग्जाम दी है। तो यहाँ पर देखिए ये नोटिस है कल की डेट में डाला गया है सी नंबर दो दो हज़ार अठारह के लिए, यानी ग्रुप डी भर्ती दो हज़ार अठारह के लिए। और यहाँ पर चार बारह दो हज़ार बीस की डेट में डाला गया है, यानी कि आपका ग्रुप डी भर्ती दो हज़ार अठारह के आवेदकों के बायोमेट्रिक not verified के अंतर्गत। यहाँ पर देखिए यहाँ पे बोला गया है कि आवेदकों यानी कि अभ्यर्थियों को अवगत कराया जाता है कि आपने ग्रुप डी भर्ती दो हज़ार अठारह के तहत यहाँ पर इतने तारीख से इतने तारीख के बीच सीबीटी एग्जाम दिया, फिर यहाँ पर आपका फिजिकल हुआ और इसके बाद में इतने तारीख से इतने तारीख के बीच डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ। इसके बाद यहाँ पर कुछ कैंडिडेट थे जिनके सीबीटी, पीईटी और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने के बाद बायोमेट्रिक फिंगरप्रिंट या thumb impression बोले या सिग्नेचर बोले, तीन कंडीशन थी, मतलब या तो thumb impression मैच नहीं हुआ या बायोमेट्रिक फिंगरप्रिंट या फिर सिग्नेचर। कई बार क्या होता है कि सिग्नेचर भी हम क्या कर देते हैं, अलग अलग कर देते हैं। तो आपको मैं बता दूं कि हमको ना एग्जाम में सीबीटी एग्जाम देने जाएं तब भी वही सेम सिग्नेचर करना है, है ना। और जब आप कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम उसके बाद में फी पीईटी आपके एग्जाम देने जाएं तब भी आपको सेम ही सिग्नेचर करना है। और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में भी आपको कई बार सिग्नेचर कराए जाते हैं तो वहाँ पर भी आपको सेम ही सिग्नेचर कराने हैं, अन्यथा आपको बाहर कर दिया जाएगा, क्योंकि रेलवे ये प्रूफ मांगती है कि एग्जाम आपने दी थी। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर उन्होंने बायोमेट्रिक not verified के संदर्भ में एक नोटिस डाला था अट्ठाईस नौ दो हज़ार बीस को इनकी वेबसाइट पर, और उसने बता दिया था कि भाई ये कैंडिडेट है जिनका फिंगरप्रिंट है यहाँ पर मैच नहीं हुआ है, और इन कैंडिडेट थे इनको यहाँ पर अपील करने के लिए टाइम दिया था पंद्रह दस दो हज़ार बीस का कि वो अपील कर सकते हैं इसके लिए। तो ये जो कैंडिडेट है जिनका आवेदन को प्राप्त हो गया है, यहाँ पर देखिए यहाँ पर टोटल उन्नीस कैंडिडेट हैं जिनको यहाँ पर अपील किया था इन्होंने, इनका फिंगरप्रिंट मिस था या फिर इनका आपका जो सिग्नेचर था वो मिस था। तो उन्नीस कैंडिडेट है जिनकी अपील है यहाँ पर प्राप्त हुई थी। तो देखिए इनके बारे में यहाँ पर सूचना डाली गई है कि आवेदकों को यहाँ पर प्रशिक्षण के लिए दिया जाता है कि यहाँ पर दोबारा से इनका थंब impression होगा और इनका राइटिंग, मतलब आपको पता है कि लाइन लिखी होती है सीबीटी के अंदर, है ना, आपको पता होगा जब भी आप एग्जाम देने जाते हैं एक लाइन लिखी होती है आई हेयर बाई क्लियर that, यानी कि मैं खुद व्यक्ति हूँ जो परीक्षा देने के लिए आया हूँ, मैं खुद ये घोषणा करता हूँ कि, मतलब वो एक लाइन लिखी होती है हिंदी इंग्लिश में, उसको लिखना पड़ता है, उसका वेरिफिकेशन किया जाता है thumb impression का और सिग्नेचर वो यहाँ पर लिया जाएगा और इनकी सूक्ष्म जाँच की जाएगी, ठीक है, मैक्रो मैक्रो टेस्ट किया जाएगा बिल्कुल तरीके से। और यहाँ पर देखिए एड्रेस दिया गया कि ये जो एड्रेस है इनको सत्रह बारह यानी कि सत्रह दिसंबर 2020 को यहाँ पर प्रातः दस बजे ये जो एड्रेस है यहाँ पर आपको जाना है और यहाँ पर thumb impression और इनका राइटिंग और सिग्नेचर का सैंपल लिया जा सके। अगर यहाँ पर उपस्थित नहीं होते हैं तो आपको ये माना जाएगा कि आप इस परीक्षा के लिए एलिजिबल ही नहीं है, आप इस जो आपकी जो रिक्रूटमेंट है इसको लेना नहीं चाहते, आप रेलवे में सेलेक्ट होना ही नहीं चाहते, ठीक है। ये तो हो गया आपका पहला नोटिस, ठीक है, इसी वेबसाइट का। लेकिन चल अब देखते हैं दूसरा नोटिस जो कि आपका मेडिकल संबंधित सूचना के लिए है। बारह दो हज़ार बीस की डेट में डाला गया है, मतलब परसों की डेट में डाला गया था। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर केंद्रीकृत रोजगार संख्या सी नंबर के तहत इस आपके चिकित्सा परीक्षण के लिए यानी कि आपका मेडिकल एग्जामिनेशन की अपील करने के लिए यहाँ पर डाला गया है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको बोला गया कि हमने जो वेबसाइट है इस पर दस नौ दो हज़ार बीस को अपील करने के लिए जो कैंडिडेट थे जिनको मेडिकली अनफिट किया गया था उनको अपील करने के लिए यहाँ पर हमने एक मौका दिया था। और यहाँ पर जो लास्ट डेट रखी गई थी अपील करने की वो पाँच दस दो हज़ार बीस। मान लीजिए रेलवे में क्या होता है कि कुछ ही मेडिकल स्टैंडर्ड की पोस्ट होती है, मान लीजिए ए टू की है, ए थ्री की है, बी वन की है, और मान लीजिए आपको जो मेडिकल स्टैंडर्ड है वो बी टू मिल गया या आपको सी वन मिल गया, सी टू मिल गया, तो फिर आपको पैनल में नहीं रखा जाएगा, भले आपके मार्क्स सौ में से सौ हों, आपको रेलवे बाहर कर देगा अगर आपको मेडिकल स्टैंडर्ड है वो A two, A three, B one ये वाले नहीं मिलते हैं, जो कि आपके पोस्ट के अनुसार अलग अलग जोन में अलग अलग होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो कैंडिडेट है उनको यहाँ पर बोलते हैं कि ये जो मेडिकल में बाहर हो गए कैंडिडेट उनको बोलते हैं, तो वो कैंडिडेट है अपील कर सकता है रेलवे में, जब भी उनका मेडिकल होता है उसके तीस दिन के अंदर रेलवे में ये रूल होता है कि वो तीस दिन के अंदर वहाँ पर री मेडिकल के लिए अपील कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो कैंडिडेट थे जिनको यहाँ पर पाँच दस हज़ार बीस के तारीख तक इनको मौका दिया गया था कि वो री मेडिकल के लिए अपील कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो जबलपुर बोर्ड है इन्होंने ये कैंडिडेट है, केवल सात कैंडिडेट हैं जिनको यहाँ पर बुलाया गया है, केवल सात कैंडिडेट हैं जिनका यहाँ पर जो अपील है उसको एक्सेप्ट किया है, बाकी बहुत सारे कैंडिडेट हैं जिनकी अपील को नेग्लेक्ट कर दिया है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बोला गया कि जो सात कैंडिडेट हैं जिनको हमने अपील के लिए रिक्वेस्ट इनके एक्सेप्ट की है उनको सूचित किया जाता है कि इनका रीमेडिकल रीमेडिकल कभी भी हो सकता है, आप तैयार रहिए और इसकी सूचना आपको रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और ईमेल के माध्यम से दी जाएगी। ध्यान रखना इसका नोटिस है वेबसाइट पर नहीं डाला जाएगा, ठीक है। रीमेडिकल वालों के बारे में डेट है मेंशन है, वो आपको ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पर ही भेजी जाएगी, ये आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पर देखिए ये जो कैंडिडेट हैं जिनकी यहाँ पर इन्होंने अपील है उसको अस्वीकृत कर दिया है, डिक्लाइन कर दिया है, मतलब इनका रीमेडिकल नहीं होगा। बहुत सारे कैंडिडेट हैं, देखिए यहाँ पर देखिए थर्टी फाइव कैंडिडेट हैं जिनकी अपील इन्होंने मानी ही नहीं। इसके अलावा एक कैंडिडेट हैं जिन्होंने यहाँ पर परफॉर्मा ए सर्टिफिकेट आता है, ये इन्होंने प्रस्तुत नहीं किया, इस कारण इनकी जो अपील है इसको भी नेग्लेक्ट कर दिया गया है। बाकी कुछ कैंडिडेट हैं जिनका मामला यहाँ पर देखिए न्यायालय में पहुँच गया है, इसलिए इनकी जो स्थिति है वो पहले जैसी रखी गई है, मतलब कोर्ट तक भी केस पहुंच गया है, है ना, न्यायालय तक। तो ये कैंडिडेट हैं आपको चार कैंडिडेट, इनकी जो स्थिति है वो सेम यथावत ही रहेगी, मतलब इनके ऊपर कोई अभी एक्शन नहीं लिया जाएगा। ठीक है गाइस, तो ये जो नोट, ये आपकी इन्फॉर्मेशन थी वो आपके पश्चिम मध्य रेलवे यानी कि डब्ल्यू सी आर की तरफ से आ रही थी। ठीक है, तो आशा करते हैं गाइस ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत।